दोस्तों आज हम बात करेंगे कि आखिर ब्लॉग कैसे बनाते हैं, ब्लॉग करने के लिए कैसे कैसे टेक्निक अपनाने चाहिए, आज हम उसके बारे में आपको बताएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बता दें कि अगर आप किसी तरह का ब्लॉग बनाते हो, चाहे वो ट्रेवल का हो, चाहे वो जिस भी प्रकार का हो, चाहे वो किसी मंदिर पे जाने का हो, चाहे वो जिस भी प्रकार का वो ब्लॉग हो, आपको अगर अच्छे से ब्लॉग बनाना है वो भी मोबाइल से, तो आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि वो ब्लॉग कैसे मोबाइल से बनाया जाता है। तो देखिए, सबसे पहले आप इसको फ्रंट वाले कैमरे से आप ब्लॉग नहीं बनाएंगे, क्योंकि इसका जो कैमरा होता है बहुत ही लो क्वालिटी का होता है। अगर आप अपने कैमरे के, अपने मोबाइल के कैमरे के पीछे वाले कैमरे का यूज करेंगे तो ये ज्यादा अच्छे तरीके से अच्छी क्वालिटी में, एच डी क्वालिटी में आपको वीडियो प्रोवाइड कराएगा और अच्छे तरीके से ब्लॉग बनेगा। और एक बात और, ब्लॉग बनाते समय ब्लॉग बनाते समय आपको शर्माना नहीं है कि कौन किस तरह का ब्लॉग बना रहा है। जैसे आप मान लीजिए रास्ते में जा रहे हो और रास्ते में आपने देखा, कुछ बोला ऐसे हेलो गाइस तो how are you, तो देखा कि बगल से कोई जा रहा है, अब आप उसका देख करके आप थोड़ा सा धीरे हो जाते हो, hello guys how are you, तो आप लोग कैसे हो, ये इस तरह से आपको नहीं बनाने हैं। आपको करना क्या है, उसको वो देख रहा है कोई दिक्कत नहीं, सामने देख रहा है क्या कर रहा है, आपसे उससे कोई मतलब नहीं होना चाहिए। आपको केवल आपका ध्यान जो होना चाहिए आपके मोबाइल स्क्रीन पर, यहाँ पे कैमरे पर होना चाहिए। अगर आप फ्रंट वाले कैमरे से बनाते हैं तो फ्रंट वाले कैमरे पर आपका ध्यान होना चाहिए, नहीं तो अगर आप पीछे वाले कैमरे से बनाते हो जो कि एच डी क्वालिटी में कैमरा देता है, आप उससे अगर ब्लॉग बनाते हो तो कोई दिक्कत नहीं, आप उस पर ध्यान नहीं देंगे, बगल में कोई क्या कर रहा है आपसे कोई मतलब नहीं। अगर आपको अच्छे क्वालिटी का कंटेंट क्रिएट करना ही है तो आपको अच्छे अच्छे जगहों पे जाना पड़ेगा। जैसे आप किसी मंदिर पर जा सकते हो, कहीं पर घूमने के लिए जा सकते हो। आजकल तो ट्रेंडिंग पर है अयोध्या धाम, आप अयोध्या धाम जा करके उस अयोध्या धाम का पूरा ब्लॉग बना सकते हैं और आप अपने दर्शकों को बता सकते हैं। इस प्रकार से बहुत ही अच्छा ब्लॉग क्रिएट कर पाएंगे। अगर देखिए, अगर आपको ब्लॉग बनाना है तो आपको कहीं ना कहीं तो जाना पड़ेगा, मतलब यहाँ पे आपको ट्रेवल करना ही पड़ेगा। अगर आप घर में रह के ब्लॉग बनाते हो तो ये संभव नहीं है, क्योंकि घर में रह के ब्लॉग नहीं बनाया जा सकता है। अगर आप कहीं घूमने के लिए जाते हो, अगर कहीं आप दूर जाते हो, अगर टहलने के लिए, घूमने के लिए इधर से उधर जाते हो और अच्छे कंटेंट क्रिएट करते हो तो इसका ज्यादा चांसेस है कि आपका जो वीडियो है वो बूस्ट करेगा, मतलब आगे बढ़ेगा। यूट्यूब का जो एल्गोरिथम है वो आपके वीडियो को इंक्रीज करेगा, बहुत ही ज्यादा आगे बढ़ाएगा। मतलब आप इस प्रकार के जो ब्लॉग हैं आप क्रिएट कर सकते हो। ब्लॉग बनने के बाद ब्लॉग बनने के बाद आप तुरंत ही वीडियो को अपलोड ना कर दें, आप उसको पहले टाइटल सोचिए, टाइटल क्या होगा, इसका डिस्क्रिप्शन क्या होगा और टैग इसमें क्या लगाएं जिससे ये जल्दी बूस्ट करेगा। तो आपको सबसे बढ़िया टैग सोचना पड़ेगा जो ट्रेंडिंग में आ सकता है, जो आने वाले समयों में ट्रेंडिंग में भी हो सकता है। ऐसा नहीं कि आप अगर ब्लॉग बना के आज डाल देते हो तो आज वायरल नहीं होता है, कोई दिक्कत नहीं। अगर हो सकता है कि अगर आपका जो टैग लगाए हो, अगर वो टैग हो सकता है दो महीने बाद, तीन महीने बाद ट्रेंडिंग पे आता है, तो आपका वीडियो जरूर दो से चार लोग नहीं बल्कि दो चार हजार लोग देख पाएंगे। देखिए वीडियो इस प्रकार का तो बहुत सारे लोग बना रहे हैं, आप अपने ब्लॉग में कुछ अलग सा, कुछ यूनिक सा बताइए, तो ये जो ब्लॉग है आपका, जो ब्लॉग कैटेगरी में आप ब्लॉग को डालेंगे, ये ब्लॉग जल्दी वायरल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे। अगर आप ब्लॉग बनाते हो तो आपको एक बात का ध्यान रखना होगा कि आपको एक अच्छे माइक की जरूरत पड़ेगी। आपका जो आवाज आएगा वो क्लियर आना चाहिए। ब्लॉग में अगर क्लियर नहीं आवाज आएगा तो आपका जो वीडियो होगा लोग स्किप करके चले जाएंगे। तो इसका बहुत ही ज्यादा ख्याल रखना कि उस वीडियो पर लोगों को एंगेज करके रखना है, आपको बहुत देर तक बनाना है, तो उसके लिए आपको अच्छा माइक की जरूरत पड़ेगी। अच्छे माइक को आप अपने वीडियो के लिए यूज करेंगे तो आपका चैनल जो होगा, चैनल के साथ आपका जो ब्लॉग होगा वो बहुत ही जल्दी बूस्ट करेगा। अगर हम बात करेंगे कि हम अपने वीडियो में किस तरह का माइक यूज करते हैं, तो ये एक वायरलेस माइक है जिसको हम अपने वीडियो के लिए यूज करते हैं। अगर आपको ये वाला माइक चाहिए तो हम इसका जो लिंक होगा अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख देंगे, आप उस पर जाके क्लिक करके मंगवा सकते हो। दोस्तों आज के लिए हम अपने वीडियो को यहीं पर रहने देते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।